मैं आचार सियाम उंत्रपाठी आप सबहें लोगों का एक वाद फिर से हमारी चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज मैं आप लोगों को मकर रासी के ऊपर बताने जा रहा हूं कि मकर रासी का बाब ये किस तरीके से उद्य होने जा रहा है 2030 में मकर रासी के ऊपर शरीदेव की कैसा कृपा होने जा रहा है यह मैं मकर राशी वालों को बताने जा रहा हूं तो दोस्तों अभी तक ज़िए आप लोग हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो सस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा अच्छा अच्छा जानकारी मैं आप लोगों को अपने चैनल के माध्यम से देता रहूंगा तो दोस्तों मकर रासी का भाग्य उद्य होने जा रहा है शनी महराज आपके कर्मों के आधार पर आपको फल देने जा रहे हैं मकर रासी का भाग्य उद्य होने जा रहा है जा रही है तो दोस्तों आप लोग शनी देव को प्रशन करने के लिए शनी चारिशा अवश्य पढ़ते रहें मकर राशी का भाग उद्य होगा आपके रुके अधूरे कार्य पूर होने लगेंगे ये मेरा विश्वास कहता है दोस्तों शनी देव के शाथ साथ आप लोग हन अनमान चारिशा भी मकर राशी के लोग पढ़ते रहेंगे तो निश्क्री जान वीजिये चिस तरीके से सोना को टपाने से लाइट आजाती है ऐसे अगर आप अदूर हूर होने जा रहा है दोस्तों शनी चालिशा, हनमान चालिशा, मकर राशी के लोग अवश्य पढ़ना शुरू कर दे, मेरा धवा है, आपके रुखिये धूरे कारे पूर हो जाएंगे और जल्द से जल्द पूर होंगे, ये मेरा विश्वास कहता है, शनी देव की महांकृपा, बरशेगी और हनम जी की विक्रपा आपके उपर खोने जा रही है, तो दोस्तों मकर राशी के लोग बहुत ही भाग शाली है, दोहजार धेश में एशा चमतकार होने जा रहा है, आपके भाग उदर हो जाएंगे, आपकी मनौकामना पूर होगी, जो भी चाहेंगे वरकार्य कर लेंगे, जोस्तों मातारानी दुरुगा का भीकृपा मकरासी के उपर होने जा रहा है जदि मकरासी के लोग मातारानी का दुरुगा जी का अश्वर करते रहेंगे दुरुगा चालिशा पढ़ते रहेंगे तो यह जान लीजिए कि सनी देव की महान कृपा तो हो ही रही है मातारानी की भी कृपा दुरुगा जी भी की कृपा आपके उपर बरशने लगेगी तो रुका अधुरा कारे जल्दी से पूर हो जाएगा कोई बाधा अगर आ रहा है तो काई की तरफ छट जाएंगे मकर राशी के लोगों का भाग उदय हो जाएगा इसलिए मेरे चैनल को देखते रहे तो आपका अच्छा जानकारी आपके सामने मैं पेश करता रहूँगा इसलिए जो भी मातारानी का शनी देव का मकर राशी के लोग कूजा करेंगे तो दिसी जान लिजिए उनका गाम कोन होने जा रहा है ये श्याराम